मित्रों, जिसने गीता को नहीं जाना उसका जीवन व्यर्थ है, किंतु आज के व्यस्त जीवन में हमारे पास गीता अध्ययन का समय ही कहाँ है। आपकी इस समस्या के समाधान के लिए इस चैनल पर प्रतिदिन प्रातः छः बजे क्रमानुसार गीता के एक श्लोक पर वीडियो लाया जाता है। केवल पाँच से दस मिनट के हमारे वीडियो को प्रतिदिन देखकर आप संपूर्ण गीता का अध्ययन पूरा कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हर सुबह छः बजे वीडियो आपके लिए उपलब्ध होगा। कीजिए अपने दिन की शुरुआत भगवद गीता के श्लोक के साथ। जो श्लोक आपके पीछे छूट गए हैं उनके लिए प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहां जाकर आप पिछले वीडियो देख सकते हैं। चलिए आज के वीडियो को आरंभ करते हैं। ध्यायतो विषयान पुंस संगस्तेषु उपजायते संगात संजायते काम कामात् क्रोधो भी जायते। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के दूसरे अध्याय का बासठवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है ध्यायतो विषयान पुंस, अर्थात जो व्यक्ति विषयों का ध्यान करता है, संगस्तेषु उपजायते अर्थात आसक्ति उसके लिए उपजती है, संगात संजायते काम अर्थात ऐसी आसक्ति के साथ जुड़ जाता है काम, कामात् क्रोधो अभिजायते अर्थात काम से क्रोध उपजता है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण जो व्यक्ति ऐसा है जिसको उसकी इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं है, उसके साथ में क्या होता है उसके बारे में बता रहे हैं। तो इस श्लोक में और अगले श्लोक में वो बताएंगे कि कैसे ऐसे व्यक्ति का पतन होता है। तो वो ये कह रहे हैं कि जो व्यक्ति अपना ध्यान विषयों पर डालता है वो व्यक्ति उस विषय से आसक्ति विकसित कर लेता है और उस आसक्ति के साथ में उसके भीतर एक काम उपजता है, क्योंकि वो आसक्ति वास्तव में उसे प्रसन्नता प्रदान करने लगती है, तो उसके भीतर एक कामना उपजती है और वो जो कामना होती है उस कामना के साथ ही क्रोध उपज उपजता है। और फिर आगे श्री कृष्ण बताएंगे कि कैसे क्रोध से फिर और आगे चीज़ें होती हैं जिससे कि व्यक्ति का पतन हो जाता है, तो उसे हम कल के श्लोक में समझेंगे। यहाँ पर हमें जो वास्तव में समझना है वो यही है कि जब कोई व्यक्ति आत्मा को छोड़ करके, जो उसके भीतर की दिव्यता है उसको छोड़ करके जब वो किसी भी और विषय की वस्तु के ऊपर अपना ध्यान केंद्रित करता है, तो उस व्यक्ति के मन में उस विषय की वस्तु के प्रति एक आसक्ति विकसित हो जाती है। तो जैसे हमारे जीवन में लोग अलग अलग वस्तुओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं और वही वास्तव में उनके जीवन की प्राथमिकता को विकसित कर देता है। जैसे आप उदाहरण के लिए देखें तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि दूसरे लिंग के व्यक्ति के साथ जुड़ जाते हैं, वो उन्हीं की ओर ध्यान देते हैं। कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कि धन की ओर ध्यान देते हैं, कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कि समाज में प्रतिष्ठा की ओर ध्यान देते हैं, कुछ और ऐसे होते हैं जो कि दूसरों के द्वारा मिलने वाली जो अप्रूवल है उस पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो उनको ये चाहिए कि वो अपने समाज में बड़े ही लोकप्रिय रहें। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि प्रसिद्धि के पीछे जाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो कि शक्ति के पीछे जाते हैं और वो ये चाहते हैं कि वो इस संसार में अधिकाधिक लोगों पर अपना नियंत्रण प्राप्त कर सकें। तो इस प्रकार की जो बातें होती हैं वो वासक, वास्तव में आसक्ति को ही विकसित करती हैं। और यहाँ पर बहुत से ऐसे उद्देश्य भी हो सकते हैं जो कि आपको यदि आप सतही रूप से देखें तो बड़े ही अच्छे लगते हैं। तो जैसे यदि आप अपने देश से प्रेम करते हैं तो जो आपका राष्ट्र है वो भी वास्तव में एक विषय की वस्तु ही है, और यदि आप उस पर ध्यान अधिक केंद्रित करते हैं तो आपकी आसक्ति उसी से जुड़ जाती है। जैसे यदि आप बार बार भारत के ऊपर ध्यान देते हैं तो आप भारत से फिर प्रेम करने लगते हैं, तो भारत से ही आपकी फिर आसक्ति जुड़ जाती है और इसमें भी वास्तव में आपको दुख ही मिलता है। तो उसको आप समझ सकते हैं कि यदि आप अपने देश से प्रेम करते हैं तो आप यही चाहेंगे कि आपका जो देश है वो उन्नति करे। तो ये कामना आपके भीतर उपजी क्योंकि आपने अपने देश से अपनी आसक्ति लगाई, तो आप यही चाहेंगे कि आपका देश जो है वो सबसे अच्छा देश रहे, प्रगति करे, आगे बढ़े, अच्छे कार्य करे और उसका सम्मान सब जगहों पर रहे। किंतु हम सभी जानते हैं कि कोई भी राष्ट्र वास्तव में अपने आप में एक एक त्रुटिहीन राष्ट्र नहीं होता है। सभी राष्ट्रों में अपनी अपनी त्रुटियां होती हैं, कुछ कमियां सभी राष्ट्रों में होती हैं। सभी राष्ट्रों में जो राजनेता होते हैं वो भ्रष्ट होते हैं। सभी राष्ट्रों में किसी न किसी विषय को लेकर जो जनता होती है उसमें विभाजन होता है। सभी राष्ट्रों के इतिहास को यदि आप देखें तो उसमें कुछ न कुछ ऐसी घटनाएं हुई होती हैं जो कि अच्छी नहीं होती हैं। तो यदि आप देखते हैं इस रूप में तो आप यही पाएंगे कि किसी भी राष्ट्र से यदि आप जुड़ेंगे तो आपको उसमें कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर मिलेगा जो कि आपको दुख प्रदान करेगा। तो ये जो कामना आपके भीतर उपजी कि आप अपने राष्ट्र को अच्छा देखना चाहते हैं, उसी कामना के कारण आपके भीतर फिर क्रोध उपजता है, क्योंकि राष्ट्र के साथ में जुड़ी हुई जो ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमें शर्मनाक अनुभव देती हैं, वो हमारे भीतर क्रोध उत्पन्न करती हैं। और कभी भी यदि आप खेल में भी देखें तो राष्ट्र हर समय पर नहीं जीत सकता, कभी ना कभी हारेगा भी, या राष्ट्र जो है वो भी ऐसे चक्र से चलता रहता है, कभी ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है। तो क्योंकि हमारे भीतर जो नकारात्मक वस्तुएं होती हैं उसकी ओर अधिक ध्यान रहता है, तो हम नकारात्मक चीज़ों पर ही अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। इस कारण से हमारे भीतर कुंठा और जो क्रोध की भावना है वो उत्पन्न हो ही जाती है। तो आप देख सकते हैं कैसे एक राष्ट्र से अपनी आसक्ति जोड़ने पर, जो कि आज के समय देखा जाए तो एक अच्छा कार्य में माना जाता है, वो भी आपके भीतर दुख ही उत्पन्न करता है, क्रोध ही उत्पन्न करता है। तो उसी बात को यहाँ पर श्री कृष्ण समझा रहे हैं कि किसी भी ऐसे विषय की वस्तु जिससे आप जुड़ते हैं जो कि आत्मा से संबंधित नहीं है, जो अपने भीतर की दिव्यता या ईश्वर से संबंधित नहीं है, वो अंत में आपको क्रोध ही लेकर आएगी। और यहाँ पर मैंने आपको राष्ट्र का उदाहरण दिया। यदि आप और निचली आसक्तियों को देखें, यदि आप किसी दूसरी दूसरी जो लिंग के व्यक्ति है उससे जुड़ने वाली बात देखें, या आप यौन से जोड़ के देखें, या धन से, प्रतिष्ठा से, या बाकी निचली जो इच्छाएं हैं, किसी और सुख, खाने के सुख, सिगरेट या जो शराब होती है, इन सब के बारे में यदि आप ध्यान दें तो उनसे जो उप, उपजने वाला जो क्रोध है वो तो कहीं अधिक बलशाली और मुख्य लोग तो इन्हीं में फंसे रह जाते हैं। तो यही विचार है जो कि यहाँ पर श्री कृष्ण हमें बता रहे हैं। आशा करता हूँ कि मैंने आपको ये श्लोक अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए। वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।